तो दोस्तों अपने sociology की crash course को आगे बढ़ाते हैं आज काफी बड़े एक chapter की बात करते हैं chapter number 7 अंत में definitely हम एक सवाल भी discuss करते हैं आपको पता है और आज कभी हम homework लेकर जाएंगे जो हम next class में discuss करेंगे तो second last ही ये lecture है paper 1 में paper 1 में हम अभी chapter 6 तक cover कर चुके हैं chapter 10 भी 7 पर आ चुके हैं and politics and society बच्चे इसको जो particularly जैसे क्या करते हैं बहुत उपर उपर से chapter को दिख जाते हैं लेकिन हमने यूट्यूब पर भी काफी extensively इसको cover किया हुए जो theories है power की power elite, bureaucracy, pressure groups, nation state चोट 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 देखो कि इतने साथ topics हैं बर detailed topics हैं हमें देखने आने चाहिए protest, agitation, social movements, collective action, revolution ये क्या चीज़े रहती हैं इसके बार में हमें knowledge होने चाहिए तो यहाँ पर वही same exact same हम जो यहाँ पर idea follow कर रहे हैं कि मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ कि हमें कौन से chapter के lecture में जिसे introduction to power ये youtube का link लगा हुए इसको आप देख सकते हैं pdf download कीजिए platform पे available रहती है and then की जो उसमें देखते रही है आगे content हमेशा देखते रहीएग कि basis of power क्या है ठीक है okay and then features क्या है power के पावर को widespread कर दोगे कहते हैं अंत में हमेशा स्रफ थोड़े से ही लोग होंगे जिनके पास power concentrate हो जाएगी वोगरे इवन आप democracies की बात कर लो democracies में भी आप अंत में बोलते हैं इतने सारे आप representative को elect करते हो उसमें से कुछ ही ministers बनते हैं पर spread out करने की कोशिश कर लो power को ओके यहां पर हमारे पास जो Robert Michaels के आरे लॉफ ऑल गया रहे की और वो कहरें इवन की democracies में भी होता है elites क्या होते हैं and elites का हम counter भी देखते हैं कि सरफ और सरफ दुनिया में elites नहीं है दुनिया में power सच में widespread है की फैली हुई है जिसे David Risman and Robert Dahl की जो एक दो हम जो studies देखते है and pluralistic conception क्या है जो pluralistic का मतलब क्या रहते है दोस्तों pluralistic का मतलब है कि जो power concentrated किसी कुछ चंद लोगों के हाथ में नहीं plural है फैली हुई है तो इसी रहे जो दो counter theories हैं एक तो elite और एक plural जो elite etc कुछ नहीं है जब भी जनता का मन करता है जनता बदल देती है elites को जनता बदल देती है सरकारों को तो इसी लिए वो कह रहे हैं कि power जो भी concentrated ना होकर बहुत से लोगों के हाथ में Parsons और Weber को आइडिया को हमेशा ही एक contrast में देखते हैं जो Weber ने जब हम power की बात करते हैं Weber के definition आती है कि zero sum game है कि अगर मेरे पास power है तो किसी के पास नहीं होगी तभी ही वो कह रहे हैं power exercise हो सकती है Parsons कह रहे हैं सरी zero sum game नहीं है Parsons Weber को criticize करते हैं कि zero sum game नहीं है ये क्या है हमारा जो Parsons की conception क्या है ये एक variable sum है कि ऐसा भी हो सकता है कि मेरे पास भी power हो आपके पास भी power हो और पूरे सामाज की power बढ़ती जाएं तो ultimately वो क्या बोलते हैं जैसे कि capitalistic societies वो US की बात करते हैं कि जहां पर सभी collectively capitalistic ideas को परजू कर रहे हैं wealth generate कर रहे हैं बोल्स को लेकर clear है तो आगे बढ़ते जाते हैं और पूरे की पूरे सामाज की power बढ़ती जा रही है तो जैसे देख सकते हैं इसके criticism भी है conflict theory Marx, Foucault Michael Foucault जो बात करते हैं ठीक है इसको Foucault नहीं कहते हैं जैसे क्योंकि शाहिए इटालियन थे इटली में जो इनको Foucault कहा जाता है ठीक है तो अब Michael Foucault जी क्या कहते हैं कि power and knowledge साथ-साथ चलती है वो कहते हैं कि सरकारों के लिए कई बहुत जरूरी होता है कि जनता को knowledgeable बनाए जनता को कहते हैं ignorant रखना is not a very good strategy वो लोगों को knowledgeable बनाते हैं and कौन सी knowledge सरकारें spread करती हैं जो सरकारों की favor करें जो सरकारों को जो थोड़ा सा control जो सरकारों को लोगों को control करने में मदद करें then Michael Foucault को यहां बात और भी करते हैं कि अगर हम जो लोगों पर अगर हमें control बनाए रखने तो वो कौन सा knowledge source consume कर रहे हैं knowledge consume कर रहे हैं तो हमारे से ही consume करें तो ऐसी ideas को वो जो penopticon का idea भी आता है यहां पर कि सरकारें एक तरह से इस तरह से जो अपने आपको organize रखती है कि लोगों को लगे कि हर वक्त उन पर survey last चल रही है कोई ने कोई उनको देख रहा है ठीक है Michael Mann then grandest theory लेकर आते हैं Michael Mann की social power को लेकर तो इसको Michael Mann की theory को definitely ही देखो वीडियो को then उसके बाद political parties की बात होती है कि क्या है political parties कैसे जो various groups से different होती है interest groups, protective groups, promotional groups बहुत ज़ादा holistically covered है in fact I want to tell you है कि हम अपने paid programs में भी indexes को use करते हैं ठीक है तो ये content इतना powerful है बच्चे सिरफ और सिरफ free content को देखके rank निकाल रहे हैं तो paid content में तो हम थोड़ा सा extra समान डाल देते हैं कुछ और जो latest development चल रही है कोई latest thinkers हैं जो हमें पढ़ने चाहिए जो सच अभी नहीं थे हैं यहाँ पर available सब्सक्राइब करते हैं और एक जैसे हम उस country के अंदर चाहे हो सकता है हम जैसे एक collective feeling है एक we feeling है वी हम सब हैं एकठे then उसको जो run करने के लिए govern करने के लिए there is something known as state सरकार ठीक है तो इसी लिए country, nation and state को थोड़ा सा आप समझें और क्या चीज है क्या ideas है थोड़ा ओर detail में जाएं various thinkers के बारे में जाने important चीज़ें इनकी theories कैसे रहती है and उसके बाद particularly जो कुछ contemporary ideas की हमारे आज के जमाने में particularly अगर हम देखे हमारी जो सरकारें कैसी जो किस विचार धारा से चलती है and क्या-क्या उनकी ideologies है ग्राम सी क्या कहते हैं बाप जैसे सब कहते हैं work fair economy आ गई वो कहरें कि welfare जो था पीछे रह गया welfare में अगर आप काम नहीं करेंगे तब भी खाना मिलता रहेगा work fair में क्यों होता है कि अगर खाना खाना है तो काम कीजिए ठीक है मंद्रेगा मंद्रेगा में वो कहरें कि पैसे कमाने सरकार पैसे देदेगी आपको जॉब देदेगी लेकिन जॉब करने पड़ेगी आगे आगे आपको सड़क बनाईए या तो कुछ भी खड़क हो दिए कुछ भी कीजिए काम कीजिए वर्क कीजिए फेर मतलब वर्क फेर होगा वेल फेर में थोड़ा सा जो फ्री थोड़ा टाइप फेरिंग थी उससे कहते हैं आगे निकल गए अभी वर्क फेर की तरब बढ़ चुके हैं लुई आल्थूजर, निकोस, जो पुलांजा, नॉडलिंग, स्कॉच पॉल यह सभी चीज़े आपकी वैसे गेवन हैं सारे के सारी वैसे हरलंबस ही हमने जो इसको एक्स्टेंसिवली हरलंबस इगनू कुछ टॉपर्स के नोटस में हैं वहां से एक्स्टेंसिवली बॉर् कुछ चीज़ों को सोचे कि हम globalization की limits आ चुकी हैं गया तो ऐसे अगर हमें उनकी theories पता होंगी, world politics के बारे में पता होगा तो हम बहतर तरहां से answer दिख पाएंगे then हम citizenship की बात करते हैं कि हम सभी नागरिक्तों हैं कि क्या हमारी duties हैं कैसे citizenship की evolution कैसे हुई, कहां शुरू हुआ idea हना इन सब चीज़ों के बारे में UPSI सवाल पूसता रहता है, nationalism में earnest जो गेलनर का idea बहुत ज़ादा important है, various तरह की nationalism जो देखने को मिलते हमें, nationalism and globalization कैसे hand in hand चल सक अगर हम देखें एक बड़ा topic भी है, bureaucracy, ठीक है, तो वहाँ पर आप bureaucracy को भी देखें and then कि revolution important topic है, लेकिन बहुत side-lined, बच्चों का पता ही नहीं होता कहां से cover करें, revolution आप rapidly देखिए, कुछ थोड़े सी ideas हैं, 18 ideas, civil society क्या होती है, आप सब में, हना, तो देखो एक तो है, बड बीच में भी कुछ है, इन दोनों के बीच में वो है, जो बीच का level, mid level, that is known as what, civil society, ठीक है, वो है civil society, तो वो एक individual, अगर मैं कुछ, हम थोड़े से लोग ही कट्थे हो जाएं, तो हम थोड़े से लोग ही कट्थे हो जाएं, तो हम थोड़े सरकार पर दबा बना सकते हैं, हम लेट से मालो कि हम resident welfare association वाले हैं, अगर इकलौता है इंसान को लग रहा है कि बहुत कूड़ा कर्केट है, यहाँ पर शायद कुछ सुनेगा नहीं, लेकिन अगर हम थोड़े से एकट्थे हो जाएंगे लोग, हम बोलेंगे सर यहाँ बहुत गंदगी है, सर यहाँ पर बहु मन जाएगी, तो बहुत सारे individual मिलकर बनाते है, civil society, और बहुत सारे civil society है, जा हमारी पूरी completely मिल जाती है, तो nation बन जाते है, तो इसको आप समझेंगे, और बहुता तरह से idea समझाएगा, then छोट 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 ऐसे minute, जो difference वाले point, protest, agitation में क्या फरक है, social movement में कैसे तबदीर हो गई थी, क्यों दी गई थी, उसके अगल समझते हैं, तो बात थोड़ी जल्दी समझाती है, नील्स मेल सर ने भी strain theory दी थी, तो strain theory के बार में भी हैं बात दिखी है, ओके, सरल शब्दों में बताऊं, तो हम जो notes हैं, बहुत extensive हैं, लेकिन अपने contemporary जो भी debate चल रही है, जो covid आ गया, चला गया, उसके कारण जो debate चल रही है, प्लीज उसके ध्यान रखिए, ठीक है, and accordingly अपने आपको upgrade करते रही है, बाकी हर लंबस में chapter number 9 है, जो वहाँ से हमने extensively, जो ये concept बारो की हैं, आप उसको भी पढ़िए, ऐसी मैं आपको बचाता हूँ यकीन दिलाना, ऐसी क पेपर कराक होते हैं, ओके, then question, जो chapter 7 पर question है, कि जो हम next class में discuss करेंगे, question करेंगे, explain democracy as an order of society, ठीक है, democracy as an order of society, मुश्किल सवाल नहीं है, समझ के अशको answer कीजिए, आप पढ़ेंगे, lecture लगाएंगे, बात समझ आएगी, what are the factors preventing people's participation in politics, ठीक है, कि क्यों लोग politics में participate नहीं करत तो इसको question को next class में discuss करते हैं, and जो मैं आपको last class में question दिया था, जो हम आज discuss करेंगे, वो हमने अपने paid module में दिया था, लेकिन अभी उसको public कर रहे हैं, ताकि जादा से जादा बच्चे उसका फाइदा उठा पाएं, क्योंकि वो पहले module में था, बच्चे उसका फाइदा उठा चुके हैं, answer लिख चुके हैं, बढ़िया, तो मैं इसको आता हूँ बताने इसके तरू कि हमारे paid modules रहते हैं, जहाँ पर हम answers लिखते हैं, कुछ-कुछ value edition, कुछ अकबारों में आ रहे हैं, EPW में आ रहे हैं, तो value edition topics आते रहते हैं, लेकिन at the same time बहुत सारा content YouTube पर है, YouTube के content को हम अपने paid module में यूज़ करते हैं, तभी हम चाहते हैं कि अपने जो courses को low cost भी रखें, best से best content, upgradations, paper checking etc सब दें, तो एक ये question आप attempt कीजिए, UPC ने पूछा था, ठीक है, इसका हमने answer बनाया है, तो अभी मैं आगे इसको discuss भी करूँगा, जो आपको वीडियो लगा ह होगा, वही paid module में जो discussed है वीडियो, उसी का ही पार्ट है, तो is humanity at the mercy of nature, science, technology, क्या इंसान सिरफ nature, science and technology के ही, सिरफ और सिरफ mercy पर है, कि जब मन करे कभी pandemic आ गया, फिर vaccine निकला है, फिर उसको pandemic को रोग दिया, फिर a variant आ गया, इहीं चलता रहेगा, and comment in the light of pandemic situation, UPC ने पूछा, ठीक है, तो इसलिए contemporary issues important तो होते हैं, लेकिन हमारे पीछे solid backing होनी चाहिए, content की, हमारा जो पीछे जो भी हम पढ़ रहे हैं, अपने theories, etc, दिमाग में fresh होनी चाहिए, ताकि apply करें, contemporary तरह से apply कर देंगे, लेकिन theories नहीं आती होंगी, बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है दोस दोस्तों स्वागत है आप सभी का sleepy classes में, दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया question UPSC ने पूछा भी recently, यह question ऐसे में जादा हमें देखने को मिलता है, इस तरह की question essays, etc के topic रहते हैं, तो आप आने वाले time में शायद कुछ जैसे वक्त पीटता जाएगा, थोड़ा COVID के इतिहास औ essay essays के topic को revisit करें, तो यह question यहाँ पर देखते हैं कि वो कहरें कि क्या, जो humanity है, वो mercy of nature है, ठीक है, the mercy of nature, science and technology की इसके अगर nature, science and tech में, अगर हम कुछ छेड़ चाड़ होती है, या फिर किसी तरह से कुछ बदलाव होता है, तो humanity पर बहुत जादा पर भाव पढ़ता है, आपन academic situation की light पर बात करनी थी, ठीक है, तो multiple तरहां से इसको answer कर सकते हैं, अगर हम थोड़ा sociologically देख रहे हैं, तो कुछ thinkers के अगर यहाँ पर हम नाम drop कर दें, अगर तो थोड़ा answer और थोड़ा sociologically हो जाता है, ठीक है, उसकी beyond बहुत ही एक open एक field, open एक turf है आपके लिए, जहाँ प pact किया, हमारे जो इस relation ने nature को control करने की perspective से, कि हम nature को control करना शुरू कर दिया, हमने science and tech के जो usage से, and then pandemic, humanity, nature, कैसे तालुकात रखते हैं, pandemic को ही जनम दे दिया, इतनी बड़ी कोई चीज होगी, और चलो multiple theories है, pandemic कैसे आया, कैसे नहीं, लेकिन जो कुछ accepted हम जो चीज़ों पर बा जो नाम यूज कर सकते हैं, वो बोलते हैं कि human की जो progress है, human endeavor है, वो तो यही है कि कैसे वो nature पर control पाता रहा, जैसे जैसे आगे बढ़ता रहा, ठीक है, and then उसमें science and technique कैसे मदद करी, etc. तो अब यहां बताईए कि सर, जैसे अभी nature, etc. को हम जो अगर drop करें, कि pandemic आया, सर, recently pandemic आ sequential है, कभी भी wipe out हो सकते हैं, and एक छोटे से हमें virus नहीं दिखा दिया, ठीक है, pandemic, then, लेकिन the same time, अगर nature वहां पर अगर भारी हो गया, at the same time, science and tech भी activate हो गया, vaccine बना दी, and vaccine से, अब इसको, जो हम फिर से, जो लड़ने की कोशिश कर रहे है, and normalcy restore करने की कोशिश कर रहे है, and लेकिन, ultimately, कुछ way out, तो suggest करना ही पड़ेगा हमें, कि कैसे आने वाले वक्त के लिए, हमारे पास क्या lessons है, ठीक है, multiple दरहां से आप इसको कर सकते हैं, कि science and tech को भी आप दिखा सकते हैं, कि science and tech ने भी आके हमें बचाया, pandemic की vaccine दी, थोड़ा आप वो दिखा सकते हैं, नहीं, sir nature कभी भी कुछ भी कर सकती है, तो open field है, again I repeat, लेकिन मैं एक attempt करता हूँ, आपको कुछ यहाँ पर content देने की, थोड़ा structured content की, कैसे हम बढ़िया answer बना सकते हैं, ऐसे questions का, okay, पहली बात हो है कि, आप human और nature का कुछ relation बताएं, अगर humanity के बारे हम बात करें, कि generally ऐसा लगता है क humanity बहुत जादा control में आगई है planet के, लेकिन उसके बावजूद भी events ऐसे होते जा रहे हैं, जो हमारे control के बिलकुल beyond है, rather हमारे presence के कारण बढ़ते जा रहे हैं, आप जैसे global warming के कारण आप लिख सकते हैं, जैसे hurricanes आ रहे हैं, दुनिया के most developed parts में बहुत वाही मचाते हैं, जै humanity की continuous जो march है, continuous जो progress है, वो इसी तरह से है कि वो nature को ही control करती चली गई, और इसलिए जो यहाँ पर हमें ऐसे as such marks लिखते हैं नहीं कहीं पर, लेकिन अगर हम marks का थोड़ा bias देखें, marks का थोड़ा bias industrialization की तरफ नज़र आता है, कि man के इंसानियत के benefit के लिए nature को हम थोड़ा source म रहेगी, लेकिन वो nature को चाहा रहे हैं, कहीं नहीं exploit करना for the benefit of humanity, okay, तो Rachel Carlson, आप इनको हमेशा ही हमेशा mention कीजिए, silent spring, इन्होंने एक short essay लिखा था, बहुत ही बड़ी essay आप इसको पढ़ सकते हैं, online available है, तो एक hypothetical story लिखती है, महाँ पर वो, कि कैसे, जो अगर आपको मैं quickly स जो पंचियों की बार में लिखती है, और कैसे एक नई तरह का, एक कुछ white color का कोई ऐसे कोई बताती है, कि एक powder आया, और सब कुछ गायब हो गया, और ना तो अब यह कहते हैं, कि जो यहाँ पर नदी बह रही है, लेकि नदी बिलकुत silent है, और जो spring भी आया, कोई पंची नहीं आये लेकिन, तो वो बात कर रही होती है, उस वक्त वो DDT की बात कर रही होती है, कि कैसे एक जो सरफ छड़काव हुआ, कुछ insects को मारने के लिए, सारे का सारा ecosystem ही परभावित हो गया, hypothetical लिखती है, लेकिन हमें real world की जैसे नजर आता है, बहुत ही बढ़िया एक जो प लेकिन, प्रॉब्लम्स को चलो, definitely solve कर रही है, लेकिन, प्रॉब्लम्स भी create कर रही है, टेक्नोलोजी हम आगया, बढ़ाते जा रहे हैं, तो वो solver भी है, लेकिन, creator भी है, of various issues, तो यह वाली एक चीज़ देख सकते हैं, लेकिन, आज भी, अगर हमारे सामने कोई दिक्कत आ कर रही है, तो इसको technology ही solve कर देगी, जैसे हमें solar, जो हमें panels लगवाने चाहिए, technology डवलप हो रही है, wind panel, etc., हम अपने lifestyle को change करने के बारे में बहुत ही कम ध्यान देते हैं, lifestyle तो increasingly और energy oriented होता जा रहा है, ठीक है, उसमें हम बदलाव होने कि कोई बात नहीं हमें नजर आती, न अबने Adorno को नाम भी देखा था, वो भी, वो कह रहे हैं कि शुरुआत में वैसे है, अगर Adorno की अगर आप इतिहास पढ़ें, Adorno का इतिहास भी ऐसा है, वो नहीं बहुत जादा technology, technology करते रहते थे लाइफ में, कि सभी mankind की problem solve कर सकती है, technology, लेकिन towards जैसे जो later part of his life, वो strictly against हो अगे थे science and tech, उनको लग रहा था, जितनी destruction cause हुई है, इंसानियत के साथ, जो world wars वगारा कुछ भी हुआ, जो बड़े-बड़े bombs बनने शुरू हो गए थे, cold war, तो वो कहने हैं कि technology तो बरबाद करने पर आ गई है, इंसानियत को, और काफी anti-stand ले लिया था उन्होंने against technology का जो फाइदे के उनको नजर ही नहीं आता थे, सिर्फ नुकसान, तो Adorno को तो अब हमेशा है anti-technology code कर सकते हैं, later part of life तो उन्होंने इसी पर dedicate किया, ओके, तो यहाँ बेने अपने man and जो मतलब man में तो technology, science की बात ही होगी, nature का कुछ तालुकार दिखाएं कि फाइदे भी होते नुकसान भी होते हैं, अब जो उससे हुआ क्या, हमने जैसे एक Earth Day नामक एक चीज निकाली, जैसे आगर आपको पता हो, GS में पढ़ते भी हैं, कि Earth Day में हम थोड़ा observe करते हैं, कुछ हम जो एक घंटा के light भी बंद कर देते हैं, etc, ताकि थोड़ा कि हम nature को help कर पाएं, क्यों, क्यों बचानी अर्थ, क्योंकि खराब हो रही है, ओके, विलिस कारियर का नाम डाल सकते हैं, कि जैसे आपना, जैसे वो कह रहे हैं, कि आपना, जो भी जब तक problems quantify नहीं हो जाती, तब तक हम उन पर action नहीं ले सकते, quantification ज़रूरी है, और वो कह रहे हैं, जब तक हम ल लोग मारे जाएंगे, और जो water table ऐसा हो रहेगा, वैसा हो रहेगा, तो लोगों को बात समझाएगी, अगर आप qualitative बात करते रहे तो लोगों को बहुत कम समझाता है, तो अभी हम ना जैसे, मैं आपको इसलिए broader content दे रहा हूँ, हम इसमें end में pick and choose करके, अच्छा answer बना सकत है, and then, क्योंकि एक ऐसा topic है, मुझे लगता है, इस पर बहुत time तक सवाल आते ही रहे, आते रहेंगे, और क्योंकि बदलाब होता जा रहे हैं हमारे जलवायों में, तो यह होगा, तो अब कुछ arguments हैं, जो हमारे human, जो endeavor को, जो nature को control करने के endeavor को, इंपाक्ट को बताते हैं हमे जिसे सबसे पहला, जो technology का, जो important, एक जो purpose रहता है, वो क्या रहता है, कि exploit, control, और या फिर improve किया जाए nature को, and उससे हो क्या रहा है, कि generally हम long term में देखते हैं, जिसे आप दोस्तों कुछ भी अगर आप imagine कीजिए, आप देख सकते हैं, जिसे plastic का जो जनम हुआ, कि हम metal के लिए हमें बहुत जिसे चीज़ने को खोदना पड़ता है, क्या करें, कि हमें ऐसे कोई चीज चाहिए, जिसे मान लिजे, कोई बरतन बन जाएं, गाडियां बन जाएं, इसे बहुत सारी जो चीज़ने बन जाएं, plastic का जनम हुआ, okay, plastic के अभी हम देखते हैं, इतने दुष पर भ जो waves हैं, हमारी radio waves, उसे कितने सारे जो birds के nests बगारा, birds के eggs shells, etc. जो destroy हो जाते हैं, और उनकी अबादी पर फ़रक पड़ा, जो house, sparrow तो गाय भी हो गई, क्योंकि शहरों में जो radio waves काफी जादा रहती हैं, तो with time ही पता लगता हमें दुष पर भाव, लेकिन हम बदल लें, अगर उसको हम कुछ अपने तरीके को बदलने, जिंदगी जीने के तरीके को जो lifestyle बदलने, शायद को change हो सकते हैं, तो लेकिन negative environmental aspect के बारे में हमें, जो हम improve करना जाते हैं, लेकिन वो और कराब हो जाता है, okay, then दोस्तों उसके बाद अगर हम देखें, कि जो हमारे आसपास, कि हमने अगर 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 अबादी बढ़ी, तो अबादी बढ़ने से हमारी production बढ़ी, तो उससे जो वो standard है, water, air, animal diversity, soil diversity, सब पर impact पढ़ना शुरू हुआ, pollutants हमारे पहले तो हवा के उपर थे, मतलब जो जमीन के उपर थे, फिर जमीन के नीचे पहुँचना शुरू हो ग network, etc. को आप quote कीजिए, कि human के endeavors के जो दुश परभाव तो endless हैं, all right, then, pandemic, humanity and nature, जो हमारा सवाल है, इस पर आते हैं, पहले, तो वो कहरे हैं कि जैसे आपने यहां पर इसका पूरा एक ना, एक system बढ़ा सकते हैं, कि कैसे हुआ, कैसे, यह पूरा का पूरा जो दुश परभाव जो शुरू कैसे हुआ, pandemic, पहली बात हो, जैसे ऐसा हुआ, कि जैसे जैसे हमारे urbanization बढ़ रही है, तो urbanization बढ़ने से क्या होता है, कि हमारे particularly जो लोगों को काफी close proximity में रहना पड़ता है, हाना, क्योंकि जो शहर के size थो उतना ही है, और लोगा के रहना शुरू करते हैं, त तो अब possibility बढ़ जाती है, कि वो एक दूसरे का disease भी contract कर लें, and at the same time, वो disease अब urban areas में jump in कर जाएं, क्योंकि जो forest area shrink हो गए, and forest area बिलकुल अब next है, बिलकुल urban areas के, तो इसलिए जो jumping of the viruses बहुत बढ़ जाती है, जो recent data बताता है, जो last 40 years में इतने viruses jump कर चुके हैं into humans, जितने पिछे अभी पूरी इंसानी जो history में नहीं किये थे, okay, and then उससे होगा क्या, जो benign थे अभी तक कुछ हमारे पर जो काम नहीं करते थे, animal microbes, अब हमारे लिए deadly pathogens बनने शुरू हो गए हैं, जैसे Ebola, etc., ये पिछे 40 सालों में निकले हैं, and उसके बाद ब्राजील के जंगलों मे गुषना शुरू हो गए हम, तो ऐसा सा हो गई है, तो ये अभी हमें, जो कहां से आए, जैसे हमारा अभी जो COVID, etc., ये इस पर हमेशा debate बना ही रहेगा, right, conclusive answer निकालना कितना मुश्किल हो जाएगा, ठीक हमेशा ही कुछ नहीं कुछ diverse perspective आते रहेंगे, कि lab से leak हुआ था, न नीचर के हम और confine करते जाएंगे छोटे areas में, okay, तो अब यहाँ पर देखें कि अभी जो pandemic आया, तो pandemic आने से हमारे जो सामाज को फटा फट से हमें बंद करना पड़ा, lockdown लग गए, दुनिया भर में सब कुछ, तो काफी humbling एक experience रहा, कि इंसान को एकदम से लगा कि अरे न and then, उसके बाद, globally interconnected world था, ऐसा नहीं हुआ कि सरफ एक ही जगा पर सीमीत रहा गया है वो, कि नहीं, उसके बाद, जो globally interconnected world में, जहां पर information भी इतनी rapidly जो travel करती है, उसके बावजूद हम नहीं इसको जान पाए, कि कितना जो यह deadly है, कितना rapidly यह जो इंसानों में आ सकता है, replicate, prol आ गई, and then, जब lockdown लगा, एक बार तो चलो, जैसे जो snow-capped mountains नजर आ रहे थे हमें, और जो Mumbai के dock में, dockyard में, जो वहां पर देखने को मिले, flamingos वगारा, and even Italy का, Venice का भी आया था, कि वहां पर भी dolphins वगारा भी आ गई, तो यह हुआ तो सही, कि हमारी intervention सरफ अगर briefly भी halt हुई, nature ने वापस आकर अपनी space claim करनी शुरू करी, ठीके, तो इसलिए, जो हम अभी क्या और है, कि जो fit, unfit वारा जो Darwinian concept रहता है, तो उस पर debate वापस चले गई है, कि आवी really fit enough, कि अभी भी हम nature को, हमें लगता हमें, कंट्रोल करते हैं, लेकि nature का एक छोटा सा virus आके, हमें फिर से बहुत तंकर देते हैं, तो इसलिए fit, unfit की debate फिर से चुरू हो जाती है, कि हम कहां पर अभी lie करते हैं, हम अभी grossly unfit हैं, या फिर हम कहां पर in between कहीं पर हैं, ओके, हो कहने कि science ने longevity हमारी चाहिए life की बढ़ा दियो, लेकिन उसके बावजूद भी ऐसे events हो जाते हैं, suddenly life is cut shot like, it never existed, हाना, एकदम से, और जो लोगों को impact करती है, और उसके बाद, जो अब climate calamities, हाना, हम सरफ बोलने कि pandemic है, pandemic ने हमें समझाया, लेकिन उसके बाद भी अभी खतम नहीं होती चीज़ें, अभी तो climate calamities शुरू हुई हैं, दुनिया भर में जिसे, जो heat events हो जाते हैं, suddenly, ज आसे सी चीज़ें जब हो जाती हैं, तो हमें रखते हैं कि हाँ कि कुछ तो बदलाव हो रहा है, और बहुत rapidly हो रहा है, humans को उससे बहुत जादा फरक पढ़ने वाला है, सबको फरक पढ़ेगा, लेकिन हमें अगर हम बात करें कि हमें फरक नहीं पढ़ेगा, बाकि सबको प ठेक, ठीक है, तो इसलिए हम क्या करें, यहाँ पर जो UNSD है, जो गोल्स की बात करें, तो UNSD जो चंस्ता भी रहती है, वो भी कह रहे हैं कि हमें future generations के लिए हमें अगर resources बचाने हैं, और हमें अपनी आप की जो प्लानेट को भी अगर let's say fit for living रखना है, तो हमें बदलाव जो बहुत सारे जो goals कुछ बोलते हैं, हमें achieve करने होंगे, अब हम marks की बात करें, marks के साथ जो angles भी रिखते हैं, कि हमें nature पर dependence तो है, इसलिए हमें nature से बहुत कुछ सीखना भी पड़ेगा, बहुत ही बढ़िया है, जैसे कुछ line है, तो यहाँ पे आपके लिए मैंने लगा दी, ठीक है, कि every step we are demanded that we by no means rule over nature, ठीक है, हम कोई conqueror नहीं हैं, जाके हमने जीत लिया किसी को, and but, लेकिन हम, but we with flesh, blood and brain, belong to the nature, हम nature के बीच में ही जो जेवित रहते हैं, and जितनी भी हम, जो हमें लगता है कि हमने mastery, etc. कर लिये, nature के सामने हमें again, बार-बार हमें humble होना पड़ता है, ठीक है, तो 1920 में जो आया था, जैसे जो 1918-1920 में, जब last, जब हमारा pandemic हुआ, उसके जो 100 साल बाद फिर से, जो हमारा भी pandemic हुआ, तो हमें एक बातों समझा रही है कि 100 years afterwards, काफी science progress हो गई है, एक साल में vaccine बना ली गई है, तो लेकिन उसके बावजूद भी दुनिया रुक ज लेकिन आज भी हम बहुत ज़्यादा vulnerable हैं, एकदम से पता लगता है कि जो healthy इंसान is just no more, ठीक है, तो इसलिए हमें जो हमें क्या करना है कि हमें nature को bulldoze ना करते हुए, nature की harmony के साथ हमें exist करना है, आप एक काम कर सकते हैं, जैसे अभी जीत पाटक हैं, जैसे जो COVID साज, COVID के आ is a professor in JNU, और बहुत ही बढ़िया जो इनका perspective रहता है, philosophical aspect, essays के लिए, आपको जो thought process को refine करने के लिए, इनके पास बहुत बढ़िया content रहते हैं, इनको definitely पढ़िये, ठीक है तो एक बहुत मैं इसको revise करता हूँ, और फोड़ा question के साथ से चलते हैं, कि वो कह रहे हैं कि humanity के mercy प nature को चाह रहा है, conquer करना, use करना अपने भले के लिए, लेकिन बहुत सारे issues भी create हो जाते हैं, science and tech ने हमें मदद करी, लेकिन science and tech ने हमें बहुत सारे problems में भी डाल दिया, ठीक है, आप यहाँ पर कुछ को चीज़ों के नाम लिख सकते हैं, और critical examination भी कर सकते हैं, चाहे आप ज रोख दिया है, globally interconnected world था, उसको भी रोख दिया, लेकिन हम यह रोखने से पता लगा कि nature वापस आता है, अपनी space reclaim करता है, and fit और unfit में हम शायद unfit नजर आए बहुत जादा, and then उसमें अगर हम देखें, जो pandemic की situation में, जो इसका reason देखा हमने कि pandemic में क्यों है, ऐसा reason हो रहा है उनकी diseases, they start jumping into one other, and हम humans में भी आ जाते हैं, तो उसमें हम अभी science and tech कुछ हम वहाँ पर काम नहीं कर पा रहा, and लेकिन at the same time आप यह वाली जो line है, बहुत बढ़िया, कि paradoxically हम आज भी यही सोचते हैं, कि science and tech जो problems create कर रही है, वही science and tech हमें solution भी देगी, बिना lifestyle में कुछ हमारे कुछ विचारधारा में बदलाव किये, ठीक है, तो इसके बारे में आप लिख सकते हैं, and then इसलिए आप बताएं कि हमें कुछ goals हमें achieve करने, and angles ने बोला कि हमें, कि particularly हमें nature के पर हमें dominate, bulldoze नहीं करना, हमने उसे बहुत कुछ सीखना है, and then उसके बाद हम बोलें कि जितना अब हम nature को control करने में हम alienate हो गए हैं उस alienation को कम करते हुए, हमें natural तरीके ही सीखने होंगे, थाकि एक तो जिसे overall हम अपने आपको जो ना हम बोलें कि better और fitter बना पाएं, for the environment to exist, अगर changing environment है, अगर जो global warming, जलवायो बरबरतन होंगे, ठीक है, environmental अगर कुछ बहाब बदलाव हो आएंगे, at the same time हमें जो sympathetic और harmonious एक view लेके चलने है, and not a condescending view of the nature, ठीक है, science and tech, जो science and tech is more than nature वाली जो विचारधर है, इसको बदलना होगा, या तो हमें क्या करना होगा, nature तो is far more superior, जो कभी भी कुछ भी उनके जो arsenal में इतना कुछ पढ़ा हुए, and या फिर, या फिर nature and science and tech होना चाहिए, not or, ठीक है, तो ऐसे कुछ अपना, क्योंकि थोड़ा philosophical question है, कुछ thinkers के नाम drop कि, आपको philosophically tackle कर लेंगा, अच्छे number मिल जाते है, and then मैंने आपको बताया कि अभी जीद पातक की articles भी पढ़ी है, बहुत बढ़ी है perspective develop होगा, exam में marks मिलते हैं, और थोड़ा mature content निगल कर आता है, तो overall फाइदी की बात है, ठीक है दोस्तों, तो एक ये important question जिसे मैं चाहरा था कि थोड़ा सा और थोड़ा holistically देखें, ताकि हमें अगर इसके जिए से कोई और question आजर आए, ऐसे नजर आए, तो हम कुछ tackle कर पाएं, ठीक है दोस्तों, चलिए, मिलेंगे अपने अगले वीडियो में बहुत ही जल्द, बाबाई, टेक केर